आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप सभी के घर में भगवान गणपति सद्बुद्धि प्रदान करें, महालक्ष्मी धन वैभव संपन्नता प्रदान करें। परंतु चलिए जानते हैं कि माँ लक्ष्मी और गणेश की कैसी प्रतिमा होनी चाहिए, जिससे हमारे घर में बुद्धि भी सबकी अच्छी हो और धन धान्य की भी कमी ना रहे। तो दीपावली की पूजा के लिए अगर आप ला रहे हैं लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा, तो आप जुड़ी हुई प्रतिमा ना लाएं, क्योंकि ये इनकी धर्म पत्नी नहीं है। लक्ष्मी के साथ में गणेश जी इसलिए रहते हैं कि जिसके जीवन में धन धान्य हो उसके जीवन में सद्बुद्धि भी रहे, जिससे वो उसका सही उपयोग कर पाए, दुरुपयोग ना कर पाए। तो पहली चीज़, गणेश लक्ष्मी की मूर्ति अलग अलग हो, साथ में ऐसी मूर्ति लाएं। इसके साथ साथ में लक्ष्मी माता की मूर्ति खड़ी हुई ना लाएं, बैठी हुई मूर्ति लाएंगे तो इससे महालक्ष्मी आपके घर में स्थिर रूप से रहेंगी। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें। नमस्कार, बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद।